स्वागत है आप सब का अपने चैनल शेयर मार्केट रिपोर्ट में आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं NDR Auto Components Limited के बारे में और वीडियो में हम आपको कंपनी से रिलेटिड इंपोर्टेंड निउस भी बताने वाले हैं तो आप सब इस वीडियो को बिना स्किप किये वे शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें और हमें कमेंट करके बताएं कि इस कंपनी का स्टॉक आपके पास है या फिर नहीं है तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं इस कंपनी का मार्केट कैप 2061 करोड का है अब बात कर लेते हैं कंपनी में शेयर होल्डिंग के बारे में प्रमोटर्स की शेयर होल्डिंग कंपनी में 73.06% की है और रिटेल एंड अदर की शेयर होल्डिंग कंपनी में 26.94% की है तो जैसा कि आप सब देख सकते हैं कम्पनी में हमें सिर्फ दो तरह की शेयर होल्डिंग देखने को मिल रही है और अगर बात करें कम्पनी के फंडामेंटल्स के बारे में तो इसका P.E. रेशियो 50.14 है और जो इस सेक्टर का P.E. रेशियो है वो 51.41 है P.E. रेशियो 8.01 है R.O.E. 17.84 परसेंट है कम्पनी अपने निवेशकों को डिविडेंट भी देती है इसका डिविडेंट इल्ड 0.21 परसेंट है कम्पनी का डैप टू इकुटी 0.01 है जान लेते हैं कम्पनी के अंदर प्रॉफिट और लॉज के बारे में सबसे पहले इसकी Yearwise report देख लेते हैं 2023 में कम्पनी को 28 करोड का प्रॉफिट हुआ था जबकि 2024 में कम्पनी ने 39 करोड का प्रॉफिट अर्ने किया है 2023 के कम्पैरिसन में 2024 में कम्पनी ने प्रॉफिट ज्यादा अर्ने किया है और अगर बात करें इसकी quarter wise report के बारे में तो June 2023 में company को 8 करोड का profit हुआ था जबकि June 2024 में company को 12 करोड का profit हुआ है June 2023 के comparison में June 2024 में company ने profit जदा अड़ने किया है जान लेते हैं share market में company की performance के बारे में 2020 से अभी तक company ने अपने निवेशकों को 2745 परसेंट का return दिया है जो कि एक बहुत अच्छा return है एक साल में company ने 221 परसेंट का return दिया है छे महीने में कमपनी ने 122% का रिटेंड दिया है एक महीने में कमपनी ने 53% का रिटेंड दिया है और पास दिन में कमपनी ने अपने निवेशकों को 3% का रिटेंड दिया है तो आप सबने NDR Auto Components Limited से संबंधित आंकडे देख लिए हैं कमपनी में हमें सिर्फ दो तरह की शियर होल्डिंग देखने को मिल रही है कमपनी का P.E. रेशियो लो है कमपनी अपने निवेशकों को डिविडेंट दे रही है इसके अलावा कमपनी का Dap to Equity लो देखने को मिल रहा है बात करें कमपनी में Profit और Loss के बारे में तो कमपनी Year-wise और Quarter-wise दोनों में अच्छा Profit Earn कर रही है और अपने निवेशकों को Return भी अच्छा दे रही है अब बात कर लेते हैं कमपनी की Important News के बारे में वो यह है कि कमपनी ने 1Y 1K Ratio में बोनस देने का Announcement किया है यानि जिसके पास इस कमपनी का 1 Share है उसे 1 और ऐसे बोनस मिल जाएगा और उसके पास Total 2 Share हो जाएगे और इसकी Rate उस हिसाब से Adjust हो जाएगी इसका Announcement कमपनी ने 8 August 2024 को किया था और इसकी Record Date 25 September 2024 है तो आप सब किसी भी कमपनी में निवेश करने से पहले अपनी Financial Advisor की सलहा ले ले और खुद भी अच्छे से Research कर ले वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को Like कर दे और अगर अभी तक आपने अपने इस YouTube चैनल Share Market Report को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे बहुत जल्दी मिलते हैं हम आप से एक और नए वीडियो में तब तक के लिए बाई